मुझे सबसे पहले तो बहुत आभार है कि सब लोग मुझे इतना प्यार और समान दे रहे हैं और काफी लंबा सफर रहा है मेरा यहां तक का हाला कि मैं सिर्फ बाइस साल की हूँ पर मुझे मेरे खेल में अब मुझे साड़े आज साल हो गया है और मैं स्पोर्ट्स में बच्पन से हूँ तो I would say कि मेरी बच्पन से ही तयारी थी शायद इसी पल की और आज जिस सरीके से लोग मुझे प्यार दे रहे हैं मुझे लग रहा है कि वो बहुत हद तक सफल हुआ है और दूसरी चीज आज मुझे यहां आगर बहुत-बहुत समानत और बहुत-बहुत लोगों से प्यार मिला है और समान मिला है और जैसे कि सर ने बूला कि मैं अच्छली इसी फैमिली से भी बिलॉंग करती हूँ क्योंकि मेरे फादर मॉचनेवी में है चीफ इंजनियर और मेरे सारे टीचर्स जो उस टाइम पर हुआ करते थे सामर हॉलिडेज में वो सारे कोई बत्ती साब कहते हैं उनको बत्ती साब को क्या कहते है मतलब हम बत्ती साब बोलते थे सो वो सारे इंजनियर से ही मैं पढ़के मतलब स्कूल पास किया है मैंने तो I think एक बड़ी family है मेरे लिए और बहुत कुशी होती है कि लोग इतना प्यार देते हैं जी उस समय तो मैंने सब सोचल मीडिया सब बंद किया हुआ था और उस समय सिरफ एक ही लक्ष था कि मेरी performance अच्छी होनी चाहिए क्योंकि टोक्यो लंपिक्स में जादा बहतरीन में perform नहीं कर पाई थी मैं वर्ल नमबर वन और वर्ल नमबर टू थी बट उसके बावजूद भी में अच्छा प्रदशन नहीं दे पाई थी का उसका का movies पाई था कॉइस समय बस इतना लखश था कि अपना बैस देना देना जो सी का ऑस वह बैस देना है ओर बिग्रेट नहीं करना फिर तीसरे मैंच पर ध्यान था, तो I think मैं बस अपने शूटिंग पर ही ध्यान रखती हूं, जादा नहीं, पर इंडिया आने के बाद मुझे काफी जादा लोगों ने प्यार और सम्मान दिया है, जिसकी मैं बहुत-बहुत आभारी हूं.